स्पेशल अनाउंसमेंट देखो, सबसे पहले तो मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि स्पेशल अनाउंसमेंट क्या है। स्पेशल अनाउंसमेंट ये है कि आप में से जितने भी स्टूडेंट जो जयपुर या फिर दिल्ली यानी कि राजस्थान और दिल्ली से बिलोंग करते हैं, आप सब बच्चों को मैं ये बता दूं कि क्योंकि अब हमारा एग्जामिनेशन जो है वो ऑफलाइन होने वाला है, तो आप लोगों के लिए ऑफलाइन टेस्ट कंडक्ट करवा रहा है jrfadda. एक नहीं, दो नहीं, 21 सिटीज के अंदर आप सब लोगों के लिए jrfadda लेके आया है ऑफलाइन टेस्ट सीरीज। इस ऑफलाइन टेस्ट सीरीज के अंदर आप लोगों के सभी के सभी सिटीज जहां जहां पर हम लोग टेस्ट कंडक्ट करवा रहे हैं वो मैंने मेंशन कर दिया है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये भी है कि दिल्ली और दिल्ली के आसपास थोड़ा बहुत, जैसे कि देहरादून हो गया, करनाल हो गया, यहाँ पर भी है जो हम लोग टेस्ट को कंडक्ट करवा रहे हैं। जहां जहां पर हमारी अप्रोच पॉसिबल थी, जिन जिन से मेरा कम्युनिकेशन है, उन सब के साथ में आप सभी लोगों के लिए डेट फिक्स कर दी है। ये जो टेस्ट है ये होने वाला है 26 मई को, 2 जून को और 9 जून को। हमारे एग्जाम से पहले ये तीन टेस्ट है जो मैं करने वाली हूँ। साढ़े नौ से साढ़े दस बजे सुबह होगा paper 1 का। तो अगर आप सभी लोग आसपास रहते हो, स्पेशली अगर आप जयपुर, जोधपुर या टोंक जैसे एरिया में रहते हो, तो आप लोग इस टेस्ट को आके दे सकते हो। ठीक है जी, आप सब लोगों के लिए जो है वो कमेंट सेक्शन में इसका लिंक भी हम लोग को प्रोवाइड कर देंगे, आप रजिस्टर कर लेना सो that आप लोग सारा टेस्ट दे सको। इसके अलावा अगर आप लोग कंप्लीट paper 1 और पेपर 2 का कोर्स लेना चाहते हो, UGC NET computer science plus paper 1, तो आप लोग jrfadda application पे जा सकते हो। क्रैश कोर्स लेना चाहते हो तो कंप्लीट paper 1 का क्रैश कोर्स भी jrfadda application पर आपको मिल जाएगा। और अगर आप ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी लेना चाहते हो तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी है जो आप सब लोग जो है वो jrfadda application के ऊपर जाके ले सकते हो। तो सीन ऐसा है जो डायरेक्टली इंटेरोगेटिव वाले क्वेश्चंस हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यूनिट वाइज यहाँ पर अगर आप लोगों के लिए थोड़ा सा क्लासिफिकेशन करूँ तो देखो आप लोगों के पास में ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, आप लोगों के पास में जो है वो आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वाला टॉपिक हो गया, आप लोगों के पास में जो है वो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स या डिजिटल लॉजिक्स वाला जो टॉपिक हो गया, देन आप लोगों के पास में डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम वाले हो गया। यानी कुल मिला के आपके जितने भी यूनिट्स हैं इन सभी यूनिट्स के अंदर ये कुछ ऐसी यूनिट्स हैं जिनसे डायरेक्टली इंटरोगेटिव क्वेश्चंस बनते हैं और इतने घुमा के नहीं पूछे जाते हैं। ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं या कुछ ऐसे यूनिट्स हैं जिनसे आप लोगों के वो जो डायरेक्ट वाले क्वेश्चंस हैं वो ज़्यादा बनते हैं और मेरे हिसाब से ये आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा सिंपल और स्कोरिंग भी होते हैं। अगर मैं बात करूँ ये स्टेटमेंट वाले ज़्यादा सवाल, तो स्टेटमेंट वाले सवाल आपके कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन आर्किटेक्चरिंग, टीओसी या फिर कंपाइलर वाला हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में भी आपके स्टेटमेंट वाले सवाल बहुत ज़्यादा बनते हैं। देन अगर मैं बात करूं तो आप सभी लोगों के लिए जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए आजकल ये यूनिट हो गई है। 2023 जून का पेपर भी देखो तो आपके काफ़ी क्वेश्चन मशीन लर्निंग वाले टॉपिक से पूछे गए थे, है ना। ये वाला आप लोगों का टॉपिक हो गया। ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे बहुत सारे स्टेटमेंट वाले सवाल बनते हैं या Numerical वाला, अगर Numerical में जोड़ना चाहूँ तो ऑपरेटिंग सिस्टम, कंप्यूटर नेटवर्किंग कैसे मैं भूल गई, ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपके लिए स्टेटमेंट में या जो आपके लिए इस तरीके से है ना, स्टेटमेंट असर्शन के अंदर, मल्टीपल सिलेक्शन ऑप्शन के अंदर, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो रिच टॉपिक्स हैं जिसमें डीप कंटेंट का क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है। तो मैं अगर जब पेपर अटेम्प्ट करने जाती हूँ तो हमेशा मैं इसी लेवल में पेपर को अटेम्प्ट करती हूँ। डायरेक्टली इंटेरोगेटिव क्वेश्चंस को सबसे पहले अटेम्प्ट करती हूँ, देन मल्टीपल सिलेक्शन ऑप्शन वाले जो लेंदी सवाल होते हैं उनको अटेम्प्ट करती हूँ, और उसके बाद में सबसे एंड के अंदर ये सिचुएशनल वाले क्वेश्चंस या पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करती हूँ। आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैम ऐसे कैसे प्लान कर लेते हो आप। मैं कभी ऐसा नहीं सोचती हूँ कि मैं इस मतलब मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे जंप करूंगी और फिर उसको सॉल्व करना शुरू कर दूंगी, ऐसा नहीं करती हूँ। मैं हमेशा पेपर को फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करती हूँ, पहला पेपर पहला क्वेश्चन, मैं तो ऐसे ही शुरू करती हूँ। डायरेक्टली इंटरोगेटिव ढूंढती जाती हूँ, करती जाती हूँ, नेक्स्ट करती जाती हूँ, और मैं कभी मार्क फॉर रिव्यू नहीं करती हूँ। टिक किया आगे बढ़ी, टिक किया आगे बढ़ी, नहीं आता है ब्लैंक छोड़ दिया आगे बढ़ गई, ऐसा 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 करती रहती हूँ। अब डायरेक्टली इंटेरोगेटिव के बाद में मैं सिलेक्शन ऑप्शन वाले क्वेश्चंस पे आती हूँ, क्योंकि वो लेंदी होते हैं, उनको पढ़ने में ज्यादा समय जाता है। मैं ऐसा मानती हूँ कि अगर मेरे पास में स्टॉप वॉच के अंदर ऐसा दस मिनट मेरे निकल गए हैं और मेरे दो चार क्वेश्चंस भी नहीं हुए हैं, तो वो आपके लिए पैनिक क्रिएट करता है। समझ पा रहे हैं कि मैं क्यों ये समझा रही हूँ? तो इसीलिए मैं हमेशा पेपर को तीन पार्ट्स में डिवाइड करने की बात कह रही हूँ। सबसे पहले डायरेक्टली इंटरोगेटिव या ऐसे क्वेश्चन जो आपको एकदम फर्स्ट फ्लो के अंदर पढ़ा और आ गया। मैम फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ा नहीं आया, सेकंड पढ़ा नहीं आया, कोई बात नहीं है। मैंने कहा सत्तर से पचहत्तर या अस्सी सवाल, मैं ये कह रही हूँ बीस सवाल नहीं भी आएंगे तो मुझे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, पैनिक नहीं होना है। अस्सी सवाल तो है आपके, आप उन दस सवाल के पैनिक के चक्कर में अगले आपके नब्बे सवाल खराब कर दोगे। ऐसा पिछले बैच के अंदर मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने रिव्यू दिया, क्योंकि स्टार्टिंग स्टार्टिंग के अंदर बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, अजीब से और अनप्रेडिक्टेड सवाल पूछ लिए गए और लास्ट में या बीच के अंदर बहुत ही सिंपल से सवाल थे। तो बच्चे ने क्या किया, स्टार्टिंग में इतना घबरा गया एंजाइटी के चक्कर में, और क्योंकि इतना लेंदी पेपर होता है तो पढ़ने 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 के चक्कर में उन क्वेश्चंस पर उसको ध्यान ही नहीं दे पाया जो क्वेश्चन वो डायरेक्टली कर सकता था। इसीलिए कह रही हूँ पेपर को तीन फ्लो में लेके चलेंगे। सबसे पहले डायरेक्टली इंटरोगेटिव वाला जो मैं बता रही हूँ आपको, हम उस पर थोड़ा फोकस करें एक बारी के अंदर जो आप सॉल्व कर पा रहे हो। Either it can be a numerical और it can be a normal question. Directly interrogative से मेरा मतलब यह है डायरेक्टली आपको वो पिच हो रहा है और आप उसको सॉल्व कर सकते हो। सॉल्व करो, आगे बढ़ो। लंबा क्वेश्चन दिख रहा है, मूव कर दीजिए फॉरवर्ड। मतलब सबसे पहले हम वो वाले क्वेश्चन पे जाएंगे जो हमसे एक बारी में होते हैं, फिर हम उन क्वेश्चंस पे आएंगे जो इन यूनिट से रिलेटेड होते हैं, ज्यादातर जो मैच द कॉलम या स्टेटमेंट असर्शन। इनमें हमको ट्राई करना है चॉइस एलिमिनेशन लगाने का। जैसे for example A B C D E आप लोगों के पास में स्टेटमेंट्स लिखे हैं और आपसे बोला है कि इनमें से कौन कौन से फॉलो करेंगे, ए सी ई, बी ई ई, है ना, बी डी ई, इस तरीके से कौन कौन से फॉलो करेंगे। तो ऑप्शंस के थ्रू आंसर निकालने की कोशिश करेंगे चॉइस एलिमिनेशन लगा लगा के। हमेशा ये ट्राई करेंगे कि जो भी कॉम्बिनेशंस गिवन है उनमें से कोई भी एक ऐसा ढूंढो जो आपका नहीं हो सकता है।
ये बस ट्राई करना है। तो एक बार क्वेश्चन को अच्छे से रीड किया, ऑप्शंस को अच्छे से रीड किया, मतलब जो आपके मल्टीपल सिलेक्शन ऑप्शन में या मैच द कॉलम में जो ऑप्शंस दिए होते हैं उनको अच्छे से रीड किया, और फिर उसके बाद में ऑप्शन के थ्रू आंसर निकालने की कोशिश करनी है, क्वेश्चन के थ्रू आंसर नहीं निकालना है। मैंने आपको पिछले सात बजे वाली सीरीज में जम के क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाए, पिछले एक महीने से कैप्सूल कोर्स में भी जम के क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाए, और मैं हमेशा आपके सामने क्वेश्चन सॉल्व करती थी और यही करके दिखाती थी, क्योंकि मैं पहले से वो सॉल्व नहीं करके जाती थी, आपके सामने सॉल्व करती थी, सो that मैं आपको ये बता पाऊँ कि मैं कैसे ऑप्शन के थ्रू ही क्वेश्चन को जा रही हूँ। इवन Numerical में भी मैं ऐसे ही करती थी, ऑप्शन के थ्रू ही जाना है, ठीक है। अगर आप लोगों को याद हो तो सब नेटिंग वाले क्वेश्चंस हो जाते हैं, या आर्किटेक्चर के क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं, डेटाबेस के क्वेश्चंस आपके हो जाते हैं हमेशा, या फिर इनफैक्ट आप लोगों के कंपाइलर वाले क्वेश्चंस होते थे, है ना, ग्रामर वाले, कि कौन कौन सी जो है वो आपकी स्ट्रिंग नहीं बनेगी, इस टाइप के जो सवाल होते हैं वो हमेशा मैं चॉइस एलिमिनेशन से ही करती थी, बना बना के देखती थी कि इनमें से कौन सा नहीं बन सकता है और फिर आपके एलिमिनेट करके निकालती थी। इससे आंसर जल्दी भी आएगा और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ में भी आएगा, क्योंकि ऑब्वियसली ऑप्शंस बहुत क्लोज होते हैं। हमने देखा था ना अभी कुछ दिनों पहले हम लोग जो है वो ट्रांसपोर्ट लेयर का क्वेश्चन कर रहे थे और एकदम ही क्लोज ऑप्शंस थे, एकदम ही पॉइंट वन का फर्क था, मतलब इतने आपके डिफरेंस वाले क्वेश्चंस आते हैं। तो इसीलिए ट्राई करेंगे कि हम बड़े क्वेश्चंस में, लेंदी क्वेश्चंस में रीडिंग लगाएं और फिर ऑप्शन के थ्रू आंसर निकालने की कोशिश करें। सही है। अब अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए आ जाते हैं ये नए पैटर्न वाले सवाल, जो जेन्युइनली परेशान करने वाले सवाल है। पहली बात तो मैम इन क्वेश्चंस के अंदर ये पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस बहुत परेशान करते हैं। दूसरी चीज, ये जो सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन या फिलिंग द ब्लैंक वाले क्वेश्चंस है, इनके अंदर क्या होता है, इनके अंदर क्रोनोलॉजी चलती है। आज का पूरा पेपर एनालाइज करने के बाद में पूरा छह दिसंबर में सुबह से इसी रूम में बैठी हूँ, कहीं नहीं गई हूँ, सुबह से ये चीज मैंने नोटिस करी है, पेपर टू वाला हर बच्चा कहता है कि मैम सीक्वेंसिंग वाले क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहे हैं, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले क्वेश्चन बहुत ज्यादा आ रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि लैंग्वेज बेस्ड या ह्यूमैनिटीज बेस्ड वाले पेपर में आएंगे, टेक्निकल पेपर के अंदर भी आप सब बच्चों के लिए सीक्वेंसिंग वाले सवाल, क्रोनोलॉजी वाले सवाल, फिलिंग द ब्लैंक्स वाले, ये पैराग्राफ वाले सवाल, ये बहुत ज्यादा आते हैं। अब इनमें होता क्या है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि अगर आपको एक बारी में पैराग्राफ नहीं समझ में आया, नहीं जचाना, तो आगे के दो तीन क्वेश्चन धुल जाते हैं। जैसे कि पिछली बार ट्रांसपोर्ट लेयर हो गया या ऑपरेटिंग सिस्टम में पेजिंग के ऊपर हो गया, है ना। आप लोगों के पास में इस ऐसे ऐसे टॉपिक्स जो डीप टेल वाले टॉपिक होते हैं, लेंदी वाले टॉपिक होते हैं जिनमें खुद में बहुत ज्यादा डेप्थ होती है, इस टाइप के आप लोगों के पास में पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस आते हैं। इसीलिए मैंने इनको सबसे लास्ट में रखा है। इनके लिए समय बचाओ। ये क्वेश्चंस मैं फिर कहती हूँ हार्ड होते नहीं है, हम इन्हें हार्ड बना देते हैं। क्यों? क्योंकि हम इनके लिए कम समय रखते हैं, प्लस हमारे पास में बैकअप नहीं होता है। बैकअप से मेरा मतलब ये है, मान लीजिए कि ये क्वेश्चन आपका सिक्सटीएथ क्वेश्चन है, सिक्सटीएथ नंबर पे पैराग्राफ वाला एक क्वेश्चन आया मैम, और हमने जो है वो फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू किया था। अब आगे के जो आप लोगों के चालीस सवाल है ना, उन पे हम प्रेशर डाल रहे हैं इस साठवें क्वेश्चन का, क्योंकि आप ये करने लगोगे, मैंने जैसा कहा ये हार्ड नहीं है, पर ये हमको हार्ड बना लेते हैं, हम लोग इनको लगा देते हैं, इनको टाइम और इतना ज़्यादा इसमें घुस जाते हैं, फिर हम लोगों के पास में जो हमारी एसोसिएटिव मेमोरी है ना वो काम नहीं करती है, वो हम लोगों को और ज़्यादा बर्डन करती है, हम रिकॉल नहीं कर पाते हैं जो चीज़ें, जो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े होते हैं। तो हम ये ट्राई करेंगे कि इसको हम थर्ड राउंड में उठाएं और तब उठाएं जब हमारे पास ऑलरेडी एक बैकअप हो, एक कॉन्फिडेंस हो कि हाँ यार मैंने जो है वो पिछले के जो 59 क्वेश्चन है वो भी अटेम्प्ट कर लिए हैं, एक बारी में देख लिए हैं, दो बारी में देख लिए हैं, जो मुझे आते हैं वो मैंने कर लिए और आगे के भी कर लिए, सो that अब उस क्वेश्चन का प्रेशर आपके पास में ना हो, आप उसे डिफिकल्ट ना बनाओ। सही है? तो मैं ये कहूंगी कि इसको हार्ड बनाओ मत, ये है सिंपल ही।